नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हमने आप लोगों के लिए संपूर्ण 2020 का निचोड़ करके current affairs के 1500 क्वेश्चंस का संग्रह तैयार किया है, जो आने वाले हर एग्जाम्स, जिस एग्जाम में current affairs आते सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले, बहुत ही यूजफुल रहने वाले। तो फ्रेंड्स, आज आपको पार्ट नंबर एक करवाने वाले हैं और प्रत्येक पार्ट में आपको 100 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो डेली आप लोग यहाँ पर आकर प्रत्येक पार्ट अवश्य लगाएं ताकि आप लोग अपने आने वाले एग्जाम में स्कोर को अच्छा कर पाएं। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो प्लीज प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण पेश करने की घोषणा की है? जल्दी से फ्रेंड्स आंसर देंगे। और याद रखना फ्रेंड्स, ये रिवीजन टेस्ट है, कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर करवाएंगे, यानी स्पीड टेस्ट याद रखना। केंद्र सरकार ने किस ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण पेश करने की घोषणा की? तो ये क्या है, उमंग ऐप का। किसका फ्रेंड्स? उमंग ऐप का, यानी ए रहेगा right answer, Umang A, Umang app. ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम महोत्सव को रद्द कर दिया गया है? किस राज्य में? मेघालय में। याद रखना friends, India international cherry blossom महोत्सव रद्द कर दिया गया है, डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस राज्य में सूक्ष्म सिंचाई परियोजनाओं के लिए तीन हजार नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए के ऋण को मंजूरी दी है? किस राज्य में दी है? तो फ्रेंड्स ये दी है तमिलनाडु में, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, तमिलनाडु। देखिएगा नेक्स्ट है, किस देश ने राष्ट्रीय खुफिया समन्वय समिति की स्थापना को मंजूरी दी है? किस देश ने दी है? तो ये पाकिस्तान ने दी है, ऑप्शन नंबर सी होगा जी राइट आंसर, पाकिस्तान। देखिएगा नेक्स्ट फटाफट, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का हाल ही में निधन हो गया? किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री? असम राज्य के, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा जी राइट आंसर, असम राज्य। देखिए नेक्स्ट, किसने महाआवास योजना नामक एक नई ग्रामीण आवास योजना शुरू की है? किसने की है? तो फ्रेंड्स याद रखना ये की है महाराष्ट्र ने, ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर, महाराष्ट्र। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, अंतर्देशीय मत्स्य पालन क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, उत्तर प्रदेश। ठीक है फ्रेंड्स, चलेगा देखिए नेक्स्ट, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गो कैबिनेट की स्थापना का निर्णय लिया है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने, ऑप्शन नंबर सी होगा right answer, Madhya Pradesh. Right friends, चलेगा देखिए नेक्स्ट, किस राज्य ने दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक की शुरुआत की है? किस राज्य ने की है दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक की शुरुआत? ये की है छत्तीसगढ़ राज्य ने, यानी ए होगा राइट आंसर यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू की है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? जी हाँ बिल्कुल आप लोग याद रखना राजस्थान के मुख्यमंत्री ने। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर राजस्थान। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। देखिए next, H D F C mutual fund का M D and C O किसको नियुक्त किया गया है? किसको नियुक्त किया है? नवनीत मुनोट को हाल ही में H D F C mutual fund का एमडी और सीईओ बनाया गया है। ऑप्शन नंबर बी होगा जी right answer. Friends H D F C की फुल फॉर्म क्या होती है? ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, प्लीज इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। चलिएगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस देश के खिलाड़ी जेवियर मास मासेरानो ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है? किस देश के खिलाड़ी ने? अर्जेंटीना के खिलाड़ी जेवियर मासेरानो ने फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर अर्जेंटीना। नेक्स्ट है, देखिए क्वेश्चन क्या है कि लोकतंत्र के स्वर नामक लोकतंत्र के स्वर नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? किसने किया है? राजनाथ सिंह ने किया है। ऑप्शन नंबर बी होगा जी राइट आंसर यहाँ पर राजनाथ सिंह। राइट फ्रेंड्स देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश अभियान शुरू किया है? किसने? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश अभियान शुरू किया है, यानी ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने किस पक्षी को बचाने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की है? किसने की है? गिद्ध। किसके लिए? गिद्ध को बचाने के लिए, यानी ए होगा जी राइट आंसर गिद्ध। ठीक है, चलिएगा देखिए नेक्स्ट, किस देश ने पेट्रोल डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? फ्रेंड्स मोस्ट वीआई क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है ना फ्रेंड्स, सिलेक्टेड क्वेश्चन है, मोस्ट वीआई क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आएंगे। किस देश ने पेट्रोल डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो की है ब्रिटेन ने, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा जी राइट आंसर ब्रिटेन। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण सड़क विक्रेता योजना शुरू की है? ये की है जी फ्रेंड्स किसने? याद रखना आप लोग मध्य प्रदेश ने, ए होगा right answer Madhya Pradesh. Next, NCC का बहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया गया? बहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया फ्रेंड्स याद रखना आप लोग 22 नवंबर को मनाया गया। कब मनाया गया? 22 नवंबर को, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा जी राइट आंसर यहाँ पर 22 नवंबर। नेक्स्ट है, किस राज्य ने 200 नए गो आश्रयों का निर्माण करने घोषणा की है? तो फ्रेंड्स किस राज्य ने की है बताएंगे फटाफट, किस राज्य ने की है, की है जल्दी से, किसने की है? तो फ्रेंड्स ये की है किसने? मध्य प्रदेश राज्य ने 2000 नए गो आश्रयों का निर्माण करने की घोषणा की है। सी होगा राइट आंसर मध्य प्रदेश। देखिए नेक्स्ट, किस देश ने घरेलू कार्य में विश्व की पहली कोविड नाइन्टीन सौ परीक्षण किट को मंजूरी दी है? किस देश ने दी है? अमेरिका ने दी है, यानी ए होगा जी राइट आंसर अमेरिका, राइट। देखिए नेक्स्ट है, किस देश ने अठारहवीं सदी, अठारहवीं शताब्दी की अन्नपूर्णा प्रतिमा भारत को लौटाने का फैसला किया है? किस देश ने किया है? ये किया है कनाडा ने। ऑप्शन नंबर बी होगा जी राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बसें लॉन्च की हैं? किस देश ने की है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। फ्रेंड्स स्पीड टेस्ट है, रिवीजन टेस्ट है, कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर करवाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बसें लॉन्च की है? देखिए स्कॉटलैंड ने, यानी ए होगा जी राइट आंसर स्कॉटलैंड। देखिए नेक्स्ट, किस देश में, किस देश में चापरे वायरस पाया गया? किस देश में पाया गया है चापरे वायरस? बोलीविया में। किसमें? बोलीविया में पाया गया है, यानी ए होगा जी राइट आंसर बोलीविया। नेक्स्ट है, भारत का पहला मांस गार्डन कहाँ स्थापित किया गया? भारत का पहला मांस गार्डन कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है नैनीताल में। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर नैनीताल। नेक्स्ट है, आदित्य विक्रम बिड़ला कला शिखर पुरस्कार किसको दिया गया? किसको दिया गया? ये दिया गया नसीरुद्दीन शाह को, यानी ए होगा राइट आंसर नसीरुद्दीन शाह। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने 2025 तक बायो इकोनॉमी बन, बायो इकोनॉमी बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है? किस राज्य ने किया है जी? ये किया है कर्नाटक राज्य ने। डी ऑप्शन होगा राइट आंसर कर्नाटक। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, मूडीज ने चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? कितने रहने का? 8.9% रहने का अनुमान लगाया। कितना फ्रेंड्स? 8 पॉइंट यानी माइनस एट पॉइंट, माइनस एट पॉइंट नाइन परसेंट रहने का अनुमान लगाया है, राइट। देखिए नेक्स्ट, अजय कुमार को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? किस देश में, किस देश में किया गया है? ये किया है वरुंडी में। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर वरुंडी, राइट। देखिएगा नेक्स्ट, किसने 2020 का बुकर पुरस्कार जीता है? किसने 2020 का बुकर पुरस्कार जीता? किसने? डगलस स्टुअर्ट ने जीता है। ऑप्शन नंबर बी होगा right answer Douglas Stuart, right. देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव का उद्घाटन कहाँ हुआ है? कहाँ हुआ है तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव का उद्घाटन? ये हुआ है जी आंध्र प्रदेश में। कहाँ? आंध्र प्रदेश में, यानी ए होगा right answer Andhra Pradesh. Next है, एलपीजी बुकिंग के लिए देश का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म कौन बना? तो ये बना पेटीएम। कौन बना? पेटीएम बना एलपीजी बुकिंग के लिए देश का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर पेटीएम, राइट। देखिए नेक्स्ट है, मालाबार नौसैनिक अभ्यास का दूसरा चरण कहाँ संपन्न हुआ? कहाँ संपन्न हुआ? उत्तरी अरब सागर में संपन्न हुआ फ्रेंड्स। ये होगा राइट आंसर उत्तरी अरब सागर। नेक्स्ट है, भारत ने अगले साल किस देश का उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? किस देश का उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है भारत ने अगले साल? तो फ्रेंड्स ये की है भूटान का। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर भूटान। नेक्स्ट है, किस राज्य ने अपने पांच शहरों में रात्रि कर्फ्यू लगाने की घोषणा की है? किस राज्य ने अपने पांच शहरों में रात्रि कर्फ्यू लगाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स याद रखना ये की है मध्य प्रदेश ने। ए होगा right answer Madhya Pradesh. Next है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 के अनुसार 107 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? कौन सा स्थान? नाइन्टी फोर्थ, यानी सी होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? किस देश ने किया है सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का सफलतापूर्वक परीक्षण? ये किया है जी भारत ने, यानी ए होगा राइट आंसर भारत। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा देश फेस स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है? फेस स्कैन करने वाला पहला देश बना है सिंगापुर, यानी डी होगा जी राइट आंसर यहां पर सिंगापुर। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने किस देश को एक और बड़ा झटका देते हुए रेफ्रिजरेटर वाले एयर कंडीशनर के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? किस देश को फ्रेंड्स? चीन को। याद रखना ए रहेगा राइट आंसर चीन को, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में निम्न में से किसको नियुक्त किया गया है? किसको नियुक्त किया है? विशाल वी शर्मा को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर सी होगा right answer, Vishal V Sharma, right. चलेगा देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में मिशन शक्ति अभियान की शुरुआत बलरामपुर से की है? किस राज्य सरकार ने की है? तो फ्रेंड्स के उत्तर प्रदेश की सरकार ने, ए होगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। देखिए नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस, international day for the eradication of poverty किस दिन मनाया जाता है? किस दिन फ्रेंड्स, किस दिन मनाया जाता है? याद रखना आप लोग 17 अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया है? कब तक के लिए बढ़ाया है? 22 अगस्त 2021 तक बढ़ाया है केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला का कार्यकाल। बी ऑप्शन होगा जी राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने घोषणा की कि भारत ने किस साल तक ट्रांस फैट फ्री होने का लक्ष्य रखा है? किस साल तक? 2022 तक। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर 2022 तक। नेक्स्ट है ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 में इनमें से किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? किसको हुआ है? बेलारूस को हुआ है प्रथम स्थान प्राप्त, यानी ए होगा जी राइट आंसर बेलारूस। नेक्स्ट है आईआईटी मद्रास और टाटा कंसल्टेंसी सर्विस सर्विसेज के सहयोग से इंडियन बैंक द्वारा क्या पहल की है? आईआईटी मद्रास और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के सहयोग से इंडियन बैंक द्वारा क्या पहल की है? तो ये की है IND spring board, India spring board. Option number C होगा right answer, IND, IND spring board. ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, कौन सा देश एक वर्ष के भीतर आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन में शामिल हो जाएगा? कौन सा देश हो जाएगा? तो आप लोग फ्रेंड्स याद रखना ब्राजील हो जाएगा। ए होगा जी राइट आंसर ब्राजील। नेक्स्ट है, किस राज्य का सबसे अच्छा एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक है? किस राज्य का है? तो ये हरियाणा का है फ्रेंड्स, एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक सबसे अच्छा, यानी बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला राज्य जिसने मास्क की कीमत निश्चित की है, किसने की है? महाराष्ट्र ऐसा राज्य है, पहला राज्य जिसने मास्क की कीमतें निश्चित की हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर महाराष्ट्र। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिनकर योजना का नाम बदलकर किसान सर्वोदय योजना किसने की है? किसने? गुजरात राज्य ने की है। याद रखना किसान सर्वोदय योजना, दिनकर योजना का नाम बदलकर, यानी ए होगा राइट आंसर। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? किसको हुआ है? बेलारूस को हुआ है जी। ए होगा राइट आंसर यहाँ पर बेलारूस। देखिए नेक्स्ट है, किसने अपने प्लेटफॉर्म पर डिजिटल गोल्ड लॉन्च करने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स ये की है भारत पे ने। ऑप्शन नंबर बी होगा right answer Bharat Pe. Next, किस देश ने भारत को अपने एफ एटीन नौसैनिक जेट देने की पेशकश की है? जल्दी से फ्रेंड्स आंसर देंगे, स्पीड से आंसर देंगे। किस देश ने भारत को अपने एफ एटीन नौसैनिक जेट देने की पेशकश की है? अमेरिका ने। किसने? अमेरिका ने। बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किस उत्पाद को उगाने वाले किसानों के लिए बाजार हस्तक्षेप योजना शुरू की है? तो ये की है सेब के लिए, यानी ए होगा जी राइट आंसर। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा कहाँ के उपराज्यपाल हैं? केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के। देखिएगा नेक्स्ट, किसने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero one launch करने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स ये की है इसरो ने। ये रहेगा राइट आंसर इसरो, राइट। देखिएगा नेक्स्ट, भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। यशवर्धन कुमार सिन्हा, ये रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, किस राज्य के विधानसभा अध्यक्ष सुकुमार हांसदा का निधन हुआ है? किस राज्य के? पश्चिम बंगाल के। सी होगा जी राइट आंसर पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक किसको घोषित किया है? एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक किसको घोषित किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है डीबीएस बैंक को। ऑप्शन नंबर ए होगा जी राइट आंसर डीबीएस बैंक। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरणी पोर्टल लॉन्च किया है? ये किया है तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने, यानी ए होगा जी राइट आंसर तेलंगाना। तेलंगाना के वर्तमान में सीएम कौन है? प्लीज कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। नेक्स्ट है, अफ्रीकी औद्योगिकीकरण दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया है? 20 नवंबर को मनाया गया है अफ्रीकी औद्योगिकीकरण दिवस। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 20 नवंबर। नेक्स्ट है जी, किस राज्य सरकार ने चार कॉमर्शियल अदालतों की स्थापना का निर्णय लिया है? किस राज्य सरकार ने? ओडिशा की सरकार ने। ऑप्शन सी होगा जी राइट आंसर ओडिशा। नेक्स्ट है, बार्कलेज ने भारत की जीडीपी कितने परसेंट रहने का अनुमान लगाया है? कितने percent? Minus six point four percent रहने का अनुमान लगाया है। ए होगा right answer minus six minus six point four percent. देखिए नेक्स्ट है, किस राज्य की सूर सरोवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है? किस राज्य की? उत्तर प्रदेश राज्य की। सी होगा right answer Uttar Pradesh. Next है, केंद्र सरकार द्वारा वाणिज्य खनन के लिए कितने कोयला खानों की नीलामी की गई है? कितने फ्रेंड्स? उन्नीस, नाइनटीन, यानी ए होगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस राज्य ने पाले प्रगति कार्यों की निगरानी और सुधार के लिए दो मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है? किसने की है? तेलंगाना ने की है, यानी ए होगा राइट आंसर तेलंगाना। राइट, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान रहा है? कौन सा स्थान रहा है? सतहत्तरवां स्थान रहा है। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर सतहत्तरवां स्थान। राइट फ्रेंड्स, चलेगा देखिए नेक्स्ट, किस देश के सांसदों ने ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए जलवायु आपातकाल की घोषणा की है? किस देश के सांसदों ने? जापान देश के सांसदों ने। ऑप्शन नंबर सी होगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, लोकतंत्र के स्वर नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? किसने? राजनाथ सिंह ने किया है। ए होगा right answer Rajnath Singh. Next, महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया है? 25 नवंबर को मनाया गया है जी। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यानी बी होगा राइट आंसर 25 नवंबर। देखिए नेक्स्ट है, चक्रवात गति का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया? चक्रवात गति का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया? भारत के द्वारा। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर भारत। नेक्स्ट है, किस देश ने 2020 के एपिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? किसने की है? ये की है मलेशिया ने। ऑप्शन डी होगा जी राइट आंसर मलेशिया। ठीक है, नेक्स्ट है, किस देश ने चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान चांग ई फाइव लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स किसने किया है? याद रखेंगे आप लोग किसने किया है? ये किया है जी चीन ने, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर चीन। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे ब्रिटेन का वातायन शिखर सम्मान मिला है? किसको मिला है जी? रमेश पोखरियाल को मिला है वातायन शिखर शिखर सम्मान। ठीक है, बी होगा राइट आंसर रमेश पोखरियाल। देखिएगा नेक्स्ट है, हाल ही में जारी व्यापार रिश्वत जोखिमों की वैश्विक सूची 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? कौन सा स्थान?
सतहत्तरवां स्थान, यानी बी होगा जी राइट आंसर सतहत्तरवां स्थान। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया? किसको किया है? ऋचा चड्ढा को किया गया है। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर ऋचा चड्ढा। राइट, देखिएगा नेक्स्ट, हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस राज्य में एशिया की पहली सौर ऊर्जा से संचालित कपड़ा मिल स्थापित की जाएगी? किस राज्य में? याद रखना महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर महाराष्ट्र। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल मृदुला सिन्हा का निधन हुआ है? किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल? गोवा की। ये रहेगा राइट आंसर। वर्तमान में गोवा के राज्यपाल कौन है? फ्रेंड्स नवंबर 2020 के अकॉर्डिंग बात हो रही है, भगत सिंह कोश्यारी है। राइट, देखिएगा नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य की पहली महिला सांसद चंद्रावती का बानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? किस राज्य की पहली महिला सांसद? हरियाणा की, यानी ए होगा राइट आंसर हरियाणा। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में रिजर्व बैंक नवोन्मेषण केंद्र के पहले अध्यक्ष बने हैं? ये बने कौन बने हैं? ये बने हैं Kris Gopal Krishnan. Option number D होगा right answer Kris Kris Gopal Krishnan. देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में कौन Equitas small small finance bank की ब्रांड एम्बेसडर बनी है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। हाल ही में कौन इक्विटोस स्मॉल फाइनेंस बैंक की ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो ये बनी है Smriti Mandhana. Option number C होगा राइट आंसर स्मृति मंधाना। नेक्स्ट है, पीएम मोदी ने हाल ही में किस शहर में स्टैच्यू ऑफ पीस नामक प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये किया है राजस्थान के पाली में, यानी सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, चुनाव आयोग ने हाल ही में किसी पंजाब का स्टेट आइकन नियुक्त किया है? चुनाव आयोग ने हाल ही में किसी पंजाब का स्टेट आइकन नियुक्त किया है, ये किया है सोनू सूद को, याद रखना। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा इस राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट 2020 जीता है? तो किसने जीता है? ये जीता है डस्टिन जॉनसन ने। ऑप्शन नंबर बी होगा जी राइट आंसर यहाँ पर डस्टिन जॉनसन। राइट फ्रेंड्स, देखिए नेक्स्ट, हाल ही में किस वैज्ञानिक को professor A N Bhaduri memorial lecture award 2020 मिला है? ये मिला है डॉक्टर सुशांत कार को। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा right answer doctor Sushant Kar. Next है, हाल ही में नीतीश कुमार बिहार के कौन से बार मुख्यमंत्री बने हैं? ये बने सातवीं, कितनी बार? सातवीं बार बने हैं। सी होगा राइट आंसर, सातवीं बार। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री बनी है? ये बनी है रेणु देवी बनी है बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर रेणु देवी। देखिएगा नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य में दुनिया की पहली ट्राम लाइब्रेरी शुरू की है? ये की है पश्चिम बंगाल में शुरू की है ट्राम लाइब्रेरी दुनिया की पहली। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है जी, किस चालक ने हाल ही में टर्किश ग्रांड प्रिक्स 2020 का खिताब जीता है? ये जीता है जी लुइस हैमिल्टन ने। लुइस हैमिल्टन ने। बी हो जाएगा right answer Lewis Hamilton. Next है, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 जीता है? किसने जीता है? जी फ्रेंड्स से जीता है सादत रहमान ने। डी रहेगा right answer Saadat Rahman. Next है फ्रेंड्स, प्रतिवर्ष 14 नवंबर को भारत में बाल दिवस किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्म दिवस पर। बी रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे संचमानु लिम्बू का हाल ही में निधन हुआ है? किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री? याद रखना जी आप लोग सिक्किम के। ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस कब मनाया जाता है? धनतेरस के दिन मनाते हैं जी, धनतेरस के दिन मनाते हैं प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस। ए होगा राइट आंसर धनतेरस के दिन, राइट। देखिएगा नेक्स्ट, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिका के कार्यवाहक रक्षा मंत्री के चीफ ऑफ स्टाफ बने हैं? ये बने हैं काश पटेल, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा जी right answer Kash Patel. Right friends, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च करने वाला देश बना है? कौन बना है? चीन बना है जी पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च करने वाला देश। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर चीन। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट हाल ही में कौन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पहले पहली महिला निदेशक बनी है? कौन? आलिया जफर बनी है। बी हो जाएगा राइट आंसर आलिया जफर। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा का हाल ही में निधन हुआ है? बिल्कुल फ्रेंड्स, किस देश के प्रधानमंत्री? बहरीन के प्रधानमंत्री शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा का हाल ही में निधन हुआ है। ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट है, हाल ही में जारी हारून इंडिया की वर्ष 2020 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सबसे दानवीर भारतीय बने हैं? ये बने हैं जी अजीम प्रेम जी, यानी सी होगा right answer Azim Premji, right. Next है, प्रतिवर्ष किस व्यक्ति की जयंती पर भारत भर में 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं किसकी फ्रेंड्स? ये मनाते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती पर। ये रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट फ्रेंड्स, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईपीएल 2020 का खिताब जीता है? ये जीता है मुंबई इंडियंस की टीम ने। डी रहेगा राइट आंसर। रोहित शर्मा कप्तान है मुंबई इंडियंस के। नेक्स्ट है आज का नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन, हाल ही में किसे दिल्ली एवं दिल्ली क्रिकेट संघ का कोषाध्यक्ष चुना गया है? किसको फ्रेंड्स? शशि खन्ना को चुना गया है, यानी सी होगा राइट आंसर शशि खन्ना। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गई हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगली क्लास में क्लियर किए जाएंगे। पीडीएफ के लिए जल्दी से आप लोग Gurukul Academy की टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, वहां से आप लोग Gurukul Academy के टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, वहां से आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहले बार आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।